हेलो दोस्तों मैं अवद और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बॉलीक्रड स्टुडियो की एक और नई अपडेट में अपकमिंग बॉलीवूड फिल्म में बॉलीवूड के सबसे महंगी फिल्म बना सकता हूँ 25 सालों से बॉलीवूड पर राज कर रहे सूपर स्टार शारूख खान ने हाली में एक इवेंट के दोरान कहा कि मैं बॉलीवूड की सबसे महंगी फिल्म भी बना सकता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि मैं विज्यापन से फिर से उतना कमा लूँगा मैंने अपने करियर में यदि 10 अच्छी फिल्में की हैं तो वो इसलिए क्योंकि मैंने फिल्मों से पैसे कमाने की उपर ध्यान नहीं दिया और आगे भी ऐसा ही रहेगा शारूख बॉलीवूड के उन एक्टरों मैंसे हैं जिरोंने हमेशा लीक से हट कर काम किया है शारूख ने करियर की शुरूआ टीवी से की थी जब फिल्म में चाह रखने वाला कोई भी एक्टर टीवी या विग्यापर में नहीं दिखना चाहता था लेकिन शारूख ने वहां से सफलता लेकर फिर बॉलीवूड में कदम रखा बहराल शारूख फिलाल आरन नेलरोई की फिल्म जीरो में दिखेंगे जो की 21 दिसमबर 2018 को रिलीज होने वाली है ये शारूख की सबसे बड़ी फिल्म है जीरो का बजट 200 करूर का है लहाजा आप फैंस को इस फिल्म से काफी उम्मीद है फिल्म में शारूख की साथ कटीना कैफ और अनुषका शर्मा है इस फिल्म में शारूख बोने आदमी का किरदाने बार है वहीं जीरो के बाद शारूख राके शर्मा की बायो उपिक फिल्म सारे जहां से अच्छा में दिखेंगे साल के अंद तक फिल्म के आदकारी घोशना कर दी जाएगी जबकि 2019 में फिल्म फ्लोर पर आ जाएगी फिल्म के निर्देशक हैं महिस मठाई जबकि प्रोडक्शन का जिम्मा शारुक खान, रौनी स्क्रूवाला और सिधार्ट रॉय का पूने स्थम्भाला है उम्मीद है कि इन फिल्मों के जरीए शारुक एक बार फिर से बॉक्स आफिस पर राज करें शारुक खान की पिछली कुछ फिल्मों ने बैक टू बैक दर्शकों को निराज किया है चाहे वो हैपी नुएर हो या दिलवाले या जब हैरी मैट सेजल तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूले और डोंट फोर्गेट तो प्रेस दबैल आइकन फर मोर अपडेट एंड नोटिफिकेशन झाल